आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
क्वेश्चन है consider three vector, vector v1 equals to vector v2 minus vector v3 and vector v1, vector v2, vector v3 such that if vector v1 equals to vector a cross product I cap cross product I cap and vector v2 equals to vector a cross product j cap and यहाँ cross product j cap and vector v3 equals to vector a cross product k cap cross product k cap where vector a is a non-zero vector then तो हमें यहाँ पे फाइंड करना है इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन सही है। ओके, तो सबसे पहले हम यहाँ पे जो हमें दे रखा है ये लिखेंगे। हमें दे रखा है यहाँ पे vector v1 equals to vector v2 and minus vector v3। Okay, तो अब हमें यहाँ पे वेक्टर v1 की क्या वैल्यू दे रखी है, हमें यहाँ पे वेक्टर v1 की जो वैल्यू दे रखी है ये दे रखा है vector v1 equals to vector a cross I cap and cross product ये आई कैप। ठीक है, तो अब यहाँ पे हम एक कंसेप्ट जानते हैं। अगर हमें यहाँ पे कहीं दे रखा हो vector a cross vector b cross product vector c, तो ये इक्वल्स टू बेसिकली क्या होता है, vector a dot product vector c into vector b, okay, minus vector a dot product vector b into vector, into है ये बेसिकली डॉट प्रोडक्ट नहीं है, इंटू वेक्टर सी। ओके, और यहाँ पे मैं एज्यूम कर रहा हूँ कि जो वेक्टर ए की वैल्यू है, वेक्टर ए इक्वल्स टू क्या है, a I plus b j and plus c k. Okay, तो अब यहाँ पे बेसिकली जो वेक्टर v1 की जो वैल्यू आ जाएगी, वेक्टर v1 की वैल्यू यहाँ पे जो ये फॉर्मूला अगर हम यूज करेंगे तो यहाँ पे जो वेक्टर v1 की वैल्यू क्या आ जाएगी, तो ये इसकी वैल्यू आ जाएगी vector a minus vector a dot I cap into I cap. Okay, तो यहाँ पे बेसिकली वेक्टर v1 की जो वैल्यू है ये क्या आ जाएगी, वेक्टर ए माइनस ये vector a dot I cap यहाँ पे क्या है, क्योंकि हमने यहाँ पे अज्यूम किया था vector a equals to a I plus b j plus c k. ठीक है, तो अब अगर यहाँ पे मैं वेक्टर ए में डॉट आई प्रोडक्ट करूँगा, ठीक है, डॉट आई करूँगा, तो यहाँ पे बेसिकली क्या हो जाएगा ये, तो इधर भी डॉट आई हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे ये के और जे वाले टर्म तो जीरो हो जाएंगे, तो यहाँ पे I, I cap dot I cap होगा, तो यहाँ पे ये ए बचेगा, तो ये हो जाएगा vector a minus vector a minus a I. Okay, और सेम इसी तरीके से वेक्टर वी टू की वैल्यू आ जाएगी। वेक्टर वी टू की वैल्यू क्या आ जाएगी यहाँ पे, जब आप सॉल्व करेंगे तो वेक्टर वी टू की वैल्यू यहाँ पे आएगी Vector A minus B J. Okay, ऐसे ही वेक्टर वी थ्री की वैल्यू आ जाएगी। वेक्टर वी थ्री की वैल्यू क्या आ जाएगी, vector A minus C J. Okay, अब हमें यहाँ पे जो रिलेशन दे रखा है उसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पे सिंप्लीफाई करेंगे। हमें यहाँ पे दे रखा है vector V one equals to vector V two minus vector V three. Okay, हमें क्या दे रखा है, vector V one equals to vector V two minus vector V three. Okay, अब यहाँ पे हम vector V one, vector V two और वेक्टर वी थ्री की जब वैल्यू पुट करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, वेक्टर वी वन की वैल्यू क्या है यहाँ पे, vector A minus A I, okay, equals to vector V two की वैल्यू क्या है, vector A minus vector A minus B J. ऐसे यहाँ पे माइनस वेक्टर वी थ्री की वैल्यू पुट करेंगे और यहाँ पे माइनस करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, माइनस का वेक्टर ए और प्लस सी के। ओके, यहाँ पे वेक्टर ए से वेक्टर ए कैंसिल आउट हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे जब और सिंप्लीफाई करेंगे तो वेक्टर ए और जब ये ए आई को हम यहाँ पे लिखेंगे तो ये हो जाएगा minus A I equals to minus B J and plus C K. Okay, अब यहाँ पे हमने पहले अज्यूम की थी जो वेक्टर ए की वैल्यू, वो वैल्यू हम यहाँ पे पुट करेंगे। तो हमने क्या अज्यूम किया था यहाँ पे, A I, okay, plus B J and plus C K. Okay, and यहाँ पे minus A I, okay, equals to क्या है यहाँ पे, minus B J plus C K. Okay, तो यहाँ पे ये ए आई से तो ए आई कैंसिल आउट हो गया। अब जो रिमेनिंग हुआ ये क्या होगा, B J plus C K equals to minus B J plus C K. Okay, तो यहाँ पे बेसिकली जो बी की वैल्यू है ये कितनी है यहाँ पे, माइनस बी। तो यहाँ पे जो फाइनली जो बी की वैल्यू होगी वो क्या हो जाएगी यहाँ पे, जीरो, ठीक है। तो अब अगर बी की वैल्यू जो जीरो हो गई तो जो वेक्टर ए हमने यहाँ पे एज्यूम किया था, हमने वेक्टर ए एज्यूम किया था A I plus B J plus C K, तो वेक्टर ए यहाँ पे क्या रह जाएगा, तो हमारा यहाँ पे वेक्टर ए इक्वल्स टू रह जाएगा ए आई प्लस बी की वैल्यू तो जीरो है तो प्लस सी के। ओके, अब यहाँ पे हम देखेंगे जो हमें चार ऑप्शन दे रखे हैं, तो हमें चार ऑप्शन में क्या दे रखा है, तो फर्स्ट ऑप्शन में दे रखा है vector A dot vector dot J cap equals to zero. Okay, तो अब अगर ये जो हमें वैल्यू हमने फाइंड किया वेक्टर ए की, इसमें अगर डॉट जे करेंगे तो vector A dot J cap, okay, तो इक्वल्स टू यहाँ पे क्या आ जाएगा, A I dot J cap, okay, and plus C K dot J cap. Okay, तो ये वैल्यू भी जीरो हो गई प्लस ये वैल्यू भी जीरो हो गई, तो यहाँ पे जो वैल्यू आई है vector A dot J cap की, ये वैल्यू क्या आई है, जीरो। ओके, तो हमारा जो फर्स्ट ऑप्शन है वो तो सही है, ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन हमारा सही है, ठीक है। अब ऐसे ही आप सेकंड ऑप्शन चेक करेंगे तो ये सही नहीं होगा, थर्ड ऑप्शन भी सही नहीं होगा और फोर्थ ऑप्शन भी सही नहीं होगा। तो option first is our right answer. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।